Hello and welcome students, I am Geeta Negi from Navjyoti Global School Mohna. So student, आज हमारी क्लास सेकंड का chapter-4 एंड चैप्टर का नेम है हमारा counting in tens. इसमें आपको छोटी सी स्मॉल सी एक स्टोरी बनाई है, सुन बताई गई है, उसे मैं आपको बताऊंगी और आपको ध्यान से सुननी है, ठीक हो गया। Chickens and the clever fox, chickens and clever fox की छोटी सी स्मॉल सी एक कहानी है, स्टोरी है। Tiklu farmer has many chickens in her farm. एक टिकलू, टिकलू था कोई, उसके क्या था, एक छो-, वो एक फार्मर यानी कि एक किसान था। तो उसने क्या पाल रखे थे, छोटे छोटे चूजे अपने फार्म पे छोटे छोटे चूजे पाल रखे थे। One day a clever fox saw these naughty chickens playing around. तो एक दिन जो चालाक लोमड़ी होती है ना, वो क्लेवर फॉक्स उसी को बोला जाता है, तो वो क्या करती है, वो छोटे छोटे चूजों को खेलते हुए देखती है। तो एक दिन वो उनको खेलते हुए देखती है। From that day she started stealing and eating chickens every day. और उस दिन से वो क्या कर देती है, उसी दिन से स्टार्ट कर देती है उन चूजों को हर रोज़ खाने लगती है, कुछ कुछ चूजों को हर रोज़ खाने लगती है। Tiklu come to know about it. तो टिकलू को उसके बारे में पता चल जाता है। She asked the fox, hey do you eat my chickens. तो जो टिकलू फार्मर थी वो पूछती है कि तुमने मेरे चिकन्स, तुमने मेरे चूजों को खाया। तो वो कहता है no dear, I am your friend. तो कहते I have, I have can I eat your chickens. तो वो कहता है नो, मैं तो तुम्हारा फ्रेंड हूँ, मैं कैसे तुम्हारे चूजों को खा सकता हूँ। And Tiklu thought of counting her chickens every morning and evening. तो चिकन टिकलू को क्या, टिकलू क्या कहती है कि अब से मैं क्या करूँगी, अपने चिकन्स को सुबह और मॉर्निंग और इवनिंग में रोज़ काउंट करूँगी, मॉर्निंग में भी और इवनिंग में भी। But the chickens keep it moving around here and there. She said I will put ten chickens in one basket and count them. तो क्या कहती है कि उसके जो चूजे होते हैं वो क्या करते हैं, वो आसपास, मतलब आसपास ऐसे ही घूमते रहते हैं। तो वो कहती है कि मैं क्या करूँगी, आप टेन टेन चिकन्स को एक बास्केट में, एक बास्केट में टेन चिकन रखूँगी। तो इसी तरह से and I, and if I find any of them missing I will give the fox a tight slap. तो क्या कहती है कि इससे मुझे, मुझे पता चल जाएगा कि मेरे कितने चिकन्स मिस हुए हैं, एंड मैं क्या करूँगी उसके बाद फॉक्स को एक जोर का थप्पड़ लगाऊंगी। And in the morning she counted her chickens. तो और वो क्या करने लगती है, मॉर्निंग में अपने चिकन्स को काउंट करती है। How many basket of ten chickens are there. आपको यहाँ पे देख रहे होंगे कुछ बास्केट दिखाई दिए हैं। अब आपको बताना है कि एक बास्केट में टेन चिकन है तो यहाँ पे टोटल कितने बास्केट्स हैं? How many basket कितने हैं? One two three four five. तो कितने बास्केट्स हैं? फाइव बास्केट्स हैं। तो आप यहाँ पे लिखेंगे how many baskets of ten chickens are there, कितने हैं? फाइव। तो how many chickens are there in all. तो अब आपको बताना है कि इनमें ये जो जितने भी चिकन्स हैं ये सारे कितने हैं, तो आपको काउंट करने हैं। तो हमारे पास तो फाइव बास्केट हैं, तो उसमें कितने हैं? वन बास्केट में कितने हैं? टेन। तो टेन में हम फाइव इंटू करेंगे तो कितना हो जाएगा हमारा? Fifty. Ten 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 ten. तो हम टेन टेन को अगर ऐड कर देंगे तो हमारे कितने हो जाएँगे? फिफ्टी, क्योंकि हमारे पास फाइव बॉक्सेस हैं, फाइव बास्केट्स हैं। और उसके बाद आप देख रहे होंगे बास्केट के बाहर भी कुछ चिकन्स हैं, उनको भी काउंट करेंगे। फिफ्टी तो हमारे ये हो गए, और इसके बाद हम इसको काउंट करेंगे fifty one, fifty two, fifty three, fifty four. तो यहाँ पे भी लिखा है fifty plus four is equal to कितना आ जाएगा हमारा? फिफ्टी फोर। इसी तरीके से देखें इन the evening, आप शाम के टाइम पे देखें, she counted the count counted the chickens again. तो वो फिर से अपने इवनिंग अपने इवनिंग में इवनिंग में अपने चिकन्स को काउंट करती है। फ़र्स्ट वाला क्वेश्चन देखें आप, there are basket of ten chickens. आप देखें उसके बाद पहले कितने थे? फाइव बॉक्स, फाइव बास्केट थे, उसमें चिकन्स थे। अब इसके पास कितने हैं? अब उसके पास सिर्फ फोर ही हैं। कितने हैं? Four. One two three four. तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम? There are four baskets of ten chickens. There are plus sorry there are dot plus three is equal to, फिर देख रहे होंगे आप ब्लैंक है, चिकन्स इन ऑल। तो अब आपको बताना है कि जो उसके पास बास्केट हैं उसमें कितने चिकन्स हैं, तो आपको काउंट करना है। तो वो ये तो फोर तो हमारे पास क्या हो गए, बास्केट हो गए, तो हमारे उसमें कितने हैं, वन में कितने हैं, फोर टेन हैं। तो four ten four four ten into four कितना हो जाएगा, forty. Forty plus three is equal to forty three. तो टोटल कितने हैं उसके पास अभी आप फोर्टी थ्री चिकन्स हैं। ठीक हो गया। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आप, fifty four minus dash is equal to dash chickens have been eaten by the fox. तो कितने चिकन्स उसने खा लिए हैं फॉक्स ने? फिफ्टी फोर माइनस अभी हमारा ऊपर कितना आया था, forty three is equal to कितना आ जाएगा, फिफ्टी फोर में से फोर्टी थ्री को माइनस करेंगे तो क्या आएगा हमारा, कितना आएगा, eleven. Eleven chickens have been eaten by the fox. तो कितने खा दिए हैं, इलेवन खा दिए हैं।
How many are these? Bhanu collects sticks from the jungle. He sells them in the market. तो भानु क्या करता है? जंगल से जंगल जाता है, वहाँ से क्या करता है? स्टिक्स कलेक्ट करके लाता है एंड उन्हें कहाँ मार्केट में बेच देता है। ये आपको दिख रहा होगा, ये भानु है। ये क्या करता है? जंगल जाता है, वहाँ से क्या लेके आता है? स्टिक्स लेके आता है और उन्हें मार्केट में बेच देता है। He use ten sticks to make one bundle. आप देख रहे होंगे फर्स्ट वाली उसका हैंड देखिए, उसके नीचे देखें आप, फर्स्ट वाली पिक आपको दिख रही है, उसमें क्या कर रहा है वो, वो क्या करता है, टेन स्टिक्स का एक बंडल बनाता है। तो उसके एक स्टिक में कितने होंगे? टेन। तो इसी तरीके से थ्री बंडल्स हैव स्टिक्स। तो थ्री बंडल्स में कितने स्टिक्स होंगी उसकी? वन बंडल में टेन है तो थ्री बंडल में कितने होंगी? टेन टेन टेन। तो टेन में टेन ऐड करेंगे तो ट्वेंटी, ट्वेंटी में टेन ऐड करेंगे तो थर्टी स्टिक्स हैं। इसी तरीके से now how many sticks in all the all these. अब आपको ये थर्ड वाली पिक देखनी है कि उसमें स्टिक्स दिख रहे हैं आपको, बंडल दिख रहे हैं कुछ, तो ये कितने हैं आपको काउंट करने हैं। वन टू थ्री, थ्री तो हमारे क्या हैं, बंडल हैं, तो थ्री बंडल के कितने हो गए? थर्टी। एंड इनको काउंट करेंगे मेरे साथ, thirty one, thirty two, thirty three, thirty four, thirty five, thirty six, thirty seven, thirty eight, thirty nine. तो कुछ कितने हैं? Thirty nine stick in all. ऐसे four bundles would have sticks. तो फोर बंडल अगर हम बनाएंगे, बंडल्स बनाएंगे तो हमें कितने स्टिक्स चाहिए होंगे उसके लिए? फोर्टी। तो कितनी चाहिए होंगी? फोर्टी। यानी कि हमारे वन बंडल में कितने हैं? वन बंडल अगर हम बनाएंगे तो हमें कितने स्टिक्स चाहिए? टेन। टू बंडल बनाएंगे तो ट्वेंटी एंड थ्री बंडल बनाएंगे तो थर्टी। इसी तरीके से फोर बंडल्स बनाएंगे तो हमें कितनी स्टिक्स चाहिए होंगी? फोर्टी स्टिक्स चाहिए होंगी। आई होप जो मैंने आपको आज बताया वो आपको समझ में आ गया हो और आप इसे घर में भी कर सकते हैं। आप माचिस की स्टिक से भी बना सकते हैं और आप कुछ स्टिक्स वगैरह भी इकट्ठा करके इस तरीके से बंडल वगैरह बना सकते हैं। Thank you.